Good evening everybody, welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक है asexual reproductionofBacteria। तो देखिए Bacteria में जो अलैंगिक जनन की क्रिया होती है वो देखिए किस तरीके से पूर्ण होती है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए इसको स्टार्ट करते हैं। Bacteria में जो अलैंगिक जनन होता है वो देखिए चार तरीके से कंप्लीट होता है। सबसे पहला है कॉनिडिया के थ्रू, दूसरा है आइडियोस्पोर के थ्रू, तीसरा है स्पोरेंजियोस्पोर के थ्रू और चौथा है Endospores के थ्रू। Endospores मतलब अंतःबीजाणु के थ्रू। तो देखिए सबसे पहला है कॉनिडिया के थ्रू। देखिए किस तरीके से होता है asexual reproduction Bacteria में, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसमें Bacteria होता है स्ट्रेप्टोमाइसीज, इसमें ये कॉनिडिया के थ्रू asexual reproduction पाया जाता है। तो ये काफ़ी बार पूछते हैं। तो ये एक प्रकार से कैसी स्ट्रक्चर होती है, फिलामेंट स्ट्रक्चर होती है, तंतुवत स्ट्रक्चर होती है। तो देखिए इसमें क्या होता है, ये तंतुवत स्ट्रक्चर होती है। तो इसमें आप लोग देख सकते हो जो कॉनिडिया होते हैं वो एक प्रकार से चेन लाइक स्ट्रक्चर होती है। आप लोग देख सकते हो एक प्रकार से चेन लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जिसमें ये जो कॉनिडिया है ये आप लोग देख सकते हो ये प्रेजेंट है। ये देखिए इनको कहा जाता है कॉनिडिया। ये एक प्रकार से फिलामेंट स्ट्रक्चर होती है। आप लोग चित्र से देखिए फिलामेंट स्ट्रक्चर है ये, और इस पे जो सबसे ऊपर एपेक्स पर क्या प्रेजेंट है, कॉनिडिया प्रेजेंट होते हैं ये। तो क्या होते हैं जो कॉनिडिया होते हैं, इसकी फिलामेंट को क्या कहेंगे, कॉनिडियो स्पोर कहेंगे, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो कॉनिडिया होते क्या होते हैं, जो कॉनिडिया होते हैं जब इनको फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है, यानी अनुकूल परिस्थितियां मिल जाती हैं, तो ये जर्मिनेट होने लगती हैं। जर्मिनेशन का मतलब होता है अंकुरित होने लगते हैं और ये न्यू बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो हो गई न्यू बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन। तो देखिए इस तरीके से होता है। दूसरा मेथड है बाई आइडियोस्पोर के थ्रू। देखिए किस तरीके से होता है। तो इसमें भी यही चीज़ है, जो आइडियोस्पोर होती है वो एक प्रकार से फिलामेंटस स्ट्रक्चर होती है, तंतुवत स्ट्रक्चर होती है। और ये किस Bacteria में होता है, ये इंपॉर्टेंट है, एक्टिनोमाइसीज Bacteria में आइडियोस्पोर के थ्रू asexual reproduction की प्रोसेस पाई जाती है एक्टिनोमाइसीज में। तो देखिए इसमें क्या होता है, जो आइडियोस्पोर होते हैं वो एक प्रकार से चेन लाइक स्ट्रक्चर होते हैं या श्रृंखलाबद्ध, अ, इनकी संरचना होती है। तो जब आइडियोस्पोर होते हैं, जैसे ही इनको फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है, तो उनको जैसे ही फेवरेबल कंडीशन मिलेगी वैसे ही ये क्या हो जाएंगे, जर्मिनेट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, जर्मिनेशन की प्रोसेस इनमें, इनमें हो जाएगी। तो ये न्यू बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन कर लेंगे। आप लोग चित्र के थ्रू भी देख सकते हो। ये देखिए ये एक प्रकार से फिलामेंटस स्ट्रक्चर होती है। फिलामेंटस का मतलब होता है क्या, तंतुवत स्ट्रक्चर होती है। तो इनके अपेक्स पर क्या प्रेजेंट होता है, आइडियोस्पोर प्रेजेंट होता है। जैसे ही इनको फेवरेबल कंडीशन मिलती है वैसे ही ये जर्मिनेट होने लगते हैं और ये न्यू बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन कर लेते हैं। That is process of आइडियोस्पोर। तीसरी प्रोसेस है बाई स्पोरेंजियोस्पोर के थ्रू। देखिए किस तरीके से होता है। इसमें क्या होता है, इसमें जो फिलामेंटस स्ट्रक्चर का जो अंतिम सिरा होता है वो एक प्रकार से फूल जाता है। आप लोग देख सकते हो, ये देखिए स्ट्रक्चर है, ये इस तरीके से फूल जाती है, ये फिलामेंटस स्ट्रक्चर होती है। तो इसका जो एपेक्स सिरा होता है वो क्या हो जाता है, फूल जाता है, जिसको स्पोरेंजिया कहा जाता है। ये आप लोग देख सकते हो, इसमें अंदर ये क्या प्रेजेंट है, स्पोरेंजियम प्रेजेंट है। और इसकी जो बॉल होती है उसको क्या कहते हैं, स्पोरेंजियो स्पोर कहते हैं। तो देखिए जैसे ही इसको फेवरेबल कंडीशन मिलती है वैसे ये जर्मिनेट होने लगती है, यानी जो स्पोरेंजियो स्पोर की जो बॉल होती है वो क्या हो जाती है, ब्लास्ट हो जाती है। तो जैसे ये ब्लास्ट होगी तो इसमें जो प्रेजेंट स्पोरेंजिया होंगे वो बाहर आ जाएंगे। जो भी मतलब स्पोरेंजिया थे वो कहाँ आ गए, बाहर आ गए या एयर में आ गए। तो क्या होता है, जो स्पोरेंजिया होती है अब ये क्या होने लगेगी, जर्मिनेट होने लगेगी। जैसे ये जर्मिनेट होगी वैसे ये न्यू बैक्टीरियल सेल बना लेगी। तो देखिए इस तरीके से होता है, इंपॉर्टेंट है, ये बहुत पूछते हैं पेपर में, लॉन्ग क्वेश्चन में भी ये आता है क्वेश्चन, तो इसको अच्छे से क्लियर करें। चौथा मेथड है जो कि इंपॉर्टेंट है, इस पर काफ़ी बार शॉर्ट नोट आता है। एंडोस्पोर क्या मतलब क्या क्या होता है, इसको क्या कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है, इसको चित्र से समझाएंगे तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो देखिए जो साइंटिस्ट थे, कोहन साइंटिस्ट थे और कोच साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, 1877 ईस्वी में एंडोस्पोर की खोज की, मतलब एंडोस्पोर जो प्रोसेस थी उसका वर्णन किया, एक्सप्लेन किया। तो देखिए जो एंडोस्पोर होते हैं, एंडोस्पोर का जहाँ भी फॉर्मेशन होता है, यानी जिस bacteria में फॉर्मेशन होता है, वे एक प्रकार से कैसे होते हैं, पैरासाइट होते हैं, यानी परजीवी होते हैं, अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, ये हमेशा दूसरों पर डिपेंड होते हैं, यानी अपना जो भोजन है वो किससे प्राप्त करते हैं, होस्ट सेल से प्राप्त करते हैं। तो ये होते हैं पैरासाइट। तो देखिए जो एंडोस्पोर होते हैं वो एक प्रकार से फूड पॉइजनिंग होती हैं, यानी ये भोजन को मतलब क्या कर देती हैं, विषाक्त बना देती हैं, उसको खाने रहित, मतलब एक प्रकार से आप लोग उसको खा नहीं सकते हैं, यानी भोजन विषाक्तता उत्पन्न कर देते हैं ये फूड में। तो देखिए जो एंडोस्पोर होते हैं वो कुछ तो निगेटिव होते हैं, मतलब कहा जाए कुछ ग्राम पॉजिटिव bacteria होती हैं, कुछ ग्राम निगेटिव bacteria भी होती हैं। तो देखिए जो एंडोस्पोर होते हैं वो जिन बैक्टीरियल सेल में प्रेजेंट होती है उनको एंडोस्पोर कहा जाता है, और इसकी जो बाहरी लेयर होती है उसको क्या कहेंगे, एंडोस्पोरेंजियम कहेंगे। आगे आप लोगों को चित्र के थ्रू बताएंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। स्ट्रक्चर बताते हैं, इसकी स्ट्रक्चर में अनेक प्रकार से वेरिएशन पाई जाती है। वेरिएशन का मतलब होता है विभिन्नताएं पाई जाती हैं। तो देखिए इसका जो सूक्ष्म प्रोटोप्लास्ट होता है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, उसमें एक तो डीएनए प्रेजेंट होता है और एक प्रकार से न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। तो देखिए ये क्या, ये किससे ढका हुआ होता है, ये साइटोप्लाज्म इसमें प्रेजेंट होता है। और आप लोग देख सकते हो इसकी जो बाहरी लेयर होती है उसको आउटर कोट लेयर कहते हैं, भीतरी लेयर होती है उसको इनर कोट लेयर कहते हैं। इसमें जो जल की मात्रा होती है वो बहुत कम होती है, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछते हैं। और प्रोटीन की मात्रा होती है वो नब्बे परसेंट तक होती है। एंजाइम भी बहुत कम मात्रा में सीक्रेटेड होते हैं। अब आप लोगों को बताते हैं जर्मिनेशन की प्रोसेस देखिए किस तरीके से होती है। तो देखिए जो एंडोस्पोर होता है उसको जैसे ही फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो जो एंडोस्पोर होता है वो जल को एब्जॉर्ब कर लेता है। जब ये जल को एब्जॉर्ब करेगा तो जो स्पोर कोट होगी वो ब्रेक डाउन हो जाएगी। आप, आप लोगों को चित्र के थ्रू बताएंगे तब क्लियर होगा। स्पोर कोट होगी उसका ब्रेक डाउन हो जाएगा, वो टूट जाएगी। तो जब वो टूट जाएगी तो जो सेल होगी वो बाहर आ जाएगी। अब क्या होगा, सेल का होगा डेवलपमेंट। जब उसका डेवलपमेंट हुआ तो बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन हो गया। That is process of endospore. अब आप लोगों को बताते हैं चित्र के माध्यम से। तो देखिए कुछ इस तरीके का होता है चित्र। अब आप लोगों को बताते हैं, इसमें देखिए ये एक प्रकार से पेरेंट सेल होती है, ये पैतृक सेल होती है। तो देखिए इसमें आप लोग देख सकते हो ये एंडोस्पोर प्रेजेंट होता है। एंडोस्पोर की आप लोगों को पूरी स्ट्रक्चर बताते हैं, कुछ इस तरीके की होती है एंडोस्पोर। आप लोग देखिए तो देखिए इसकी जो बाहरी लेयर है आप लोग देख सकते हो, ये देखिए जो बाहरी लेयर है इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे एक्जोस्पोरियम, वो स्पोरियम, एक्जोस्पोरियम कहेंगे। और ये आप लोग देख सकते हो ये जो बा, ये एक प्रकार से मोटी मोटी या कहा जाए एक प्रकार से कोलाइडी युक्त जो बॉल है इसको कहेंगे स्पोर कोट, स्पोर कोट हो मतलब कहेंगे। और ये एक प्रकार से प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, ये कॉर्टेक्स होता है, कॉर्टेक्स मतलब बलकुट होता है, और ये कोर बॉल होती है। तो ये यही प्रेजेंट है क्या, एंडोस्पोर। ये देखिए इसमें साइटोप्लाज्म भी प्रेजेंट होता है, आप लोगों को बताया था, और न्यूक्लियर बॉडी में न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है। तो आप लोग इस तरीके से देखिए तो क्या होगा, जैसे ही जो स्पोर कोट होगी ये जल को एब्जॉर्ब कर, मतलब एब्जॉर्ब करेगी। जब ये जल को एब्जॉर्ब करेगी तो इसने जल को जब एब्जॉर्ब किया तो ये क्या हो जाएगी, एक प्रकार से फूल जाएगी। तो जब ये फूल जाएगी तो क्या हो जाएगा, इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा। ये जो स्पोर कोट दिख रही है मोटी सी लाइन, तो ये इसका क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा, ये ब्लास्ट हो जाएगी। तो जैसे ही ये ब्लास्ट होगी तो क्या होगा, जो एंडोस्पोर है ये बाहर आ जाएगा कि नहीं, ये आप लोग देख सकते हो। ये देखिए एंडोस्पोर बाहर आ गया है, और जैसे ही एंडोस्पोर बाहर आएगा तो इसमें क्या होगी, जर्मिनेशन की प्रोसेस होने लगेगी। जर्मिनेशन का मतलब इसमें अंकुरण होने लगेगा। जैसे ही इसमें जर्मिनेशन हुआ वैसे ही ये क्या बना लेगी, न्यू बैक्टीरियल सेल बना लेगी। क्या बना लिया इसने, न्यू बैक्टीरियल सेल। आप लोग देख सकते हो, ये देखिए ये एंडोस्पोर था, जैसे इसका ब्रेकडाउन हुआ इसने न्यू बैक्टीरियल सेल का फॉर्मेशन कर लिया। That is process of endospore. इस तरीके की होती है स्ट्रक्चर। इस चित्र को कुछ अच्छे से क्लियर करें तभी आप लोगों का ये क्लियर होगा। तो देखिए तो ये टॉपिक खत्म हो गया है asexual reproduction, और कल आप लोगों को बताएंगे sexual reproduction के बारे में। वीडियो अच्छी लगी उसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। कल फिर आएंगे न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।